जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara channel में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके और अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्राप्त करते हैं। साथियों, अमावस्या अमावस्या कोई भी हो, लेकिन कुछ कार्य हमारे शास्त्रों में पूर्णतः वर्जित बताए गए हैं। हमें अमावस्या के दिन करने के लिए तो बहुत सारी चीजें होती हैं कि हमें उपाय भी करने हैं, तो हमें ब्राह्मण को खाना खिलाना है, दान करना है, नदियों में नहाना है, बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन क्या कभी इस बात पर गौर किया है कि अमावस्या के दिन ऐसे हम क्या कार्य हैं जो ना करें? क्योंकि हम कितने भी पुण्य कर्म कर लें, कितने भी हम दान कर लें, उपाय कर लें, लेकिन यदि हम वर्जित कार्यों को भी निरंतर करते रहते हैं तो वो सब एक बराबर हो जाता है, यानी कि हमें फल नहीं मिलता। हम ये सोचते हैं कि हम इतना सब करते हैं लेकिन हमें फल नहीं मिलता, लेकिन कहाँ हमसे चूक हो रही है, कहाँ हमसे भूल हो रही है, कहाँ परेशानी है, क्या कर रहे हैं हम ऐसा जिससे कि हमारे पुण्य का हमें फल नहीं मिल पा रहा। झटपट वीडियो प्रारंभ करके ये सारी बातें आज की इस वीडियो में जानते हैं कि आखिर अमावस्या के दिन ऐसे कौन से कार्य हैं जो वर्जित हैं और हमें नहीं करने चाहिए। मैं आपकी होस्ट we Krishna और आप देख रहे हैं मेरा और आप दोनों का चैनल Gyan Sahara. इसमें आपको सारे व्रत, त्योहार, पूजन विधि, कथा, सारे छोटे उपाय, बड़े उपाय, हर कार्य की जानकारी पूजा से संबंधित दी जाती है। आपको मिलती भी रहती होगी। कमेंट बॉक्स में मुझके, मुझको लिखकर अवश्य बताइएगा कि आपको मेरे द्वारा बताई गई जानकारी, मेरे द्वारा दिखाई गई वीडियो कैसी लगती है, और आप उसमें यदि कुछ और ऐड कराना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताइएगा। इससे मेरा प्रोत्साहन और बढ़ेगा और मुझे बहुत अच्छा लगेगा। ज्योतिष के अनुसार, शास्त्रों के अनुसार अमावस्या के दिन वर्जित कार्य ये है कि एक तो अमावस्या के दिन रात को हमें कभी भी सुनसान जगह पर नहीं जाना चाहिए, वो भी थोड़ा बहुत खुशबू लगाकर तो बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अमावस्या के दिन रात में नकारात्मक शक्तियां यानी भूत, प्रेत, पिशाच इत्यादियों का भ्रमण वातावरण में रहता है और नकारात्मक शक्तियां हमारे ऊपर हावी ना हो, इसलिए बाहर बिल्कुल नहीं जाना चाहिए अकेले सुनसान जगह पर। और यदि आप किसी ऐसी जगह पर जाते हैं, आपका कार्यस्थल है, कारखाना है, चाहे फैक्ट्री है, चाहे आपका ऑफिस है, जहाँ से लौटते आते जाते आपका रास्ता शमशान की ओर से गुजरता है, तो कोशिश ये करिए कि अमावस्या के दिन आप जल्दी से जल्दी वहां से वो रास्ते को पार कर लें, वहां पर रात ना होने पाए। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अमावस्या के दिन प्रातः जल्दी उठ के सूर्य देव भगवान को जल अवश्य प्रदान कीजिए। ऐसा ना हो कि आप अपने अमावस्या है और आज आप अपने घर में देर तक सो रहे हैं और कुछ कार्य भी नहीं कर रहे हैं। इस तरह के कार्य आपको वर्जित हैं, इस तरह के कार्य आपको करने नहीं चाहिए। गरुड़ पुराण के अनुसार अमावस्या के दिन कभी भी पति पत्नी को संबंध नहीं बनाने चाहिए। अगर अमावस्या के दिन बनाए गए संबंधों से संतान उत्पन्न होती है तो वो संतान जीवन में कभी भी सुख को प्राप्त नहीं कर पाती है, सदैव परेशान रहती है। हम बहुत सी कुंडली दिखाते हैं, सबसे पूछते हैं क्या करें, लेकिन हम कहाँ भूल कर चुके होते हैं ये हमें पता भी नहीं होता है। अमावस्या के दिन विवाद से, झगड़े से जरूर बच के रहें, चाहे वो अपने घर का हो या बाहर का हो।
क्योंकि अमावस के दिन कहा जाता है कि जो हमारे पितृ होते हैं वो हमारे आसपास कहीं ना कहीं घूमते होते हैं। यदि हमारे घर में या आसपास झगड़ा विवाद चल रहा होता है, क्रय कलेश चल रहा होता है और हम लोग बहुत परेशान आपस में शोर शराबा मचा रहे होते हैं, तो पितृदेव कृपा करने की बजाय दुखी होकर वापस खाली चले जाते हैं। और पितरों की कृपा तो साथियों आपको अच्छी तरह मालूम है कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो कभी भी अमावस्या पर वैसे तो कभी भी ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए, लेकिन अमावस्या पर तो भूल कर भी ऐसे कार्य आप ना करें। ना तो आप सुनसान जगह में जाएं, ना आप देर से उठें, प्रातः उठें, सूर्यदेव को जल दें, और ना ही आप घर में झगड़ा विवाद करें, और ना ही आपस में आप संबंध बनाएं। सात्विक होकर रहिए। अमावस्या के दिन स्पेशली कहीं ऐसा ना हो कि आपकी एक छोटी भूल का नतीजा बच्चे पूरे समय तक भुगतते रहें। इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा कि अमावस्या में क्या नहीं करना है। आशा करती हूँ ये चीज़ें आप ज़रूर ध्यान रखेंगे, और अगर आपको ध्यान नहीं तो इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा और अपने जिसको भी आप चाहें इस वीडियो को उनको आप शेयर कर सकते हैं, जिससे सबको ये जानकारी हो कि अमावस्या के दिन हमें क्या नहीं करना है। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित रही होगी। मिलती हूँ फिर एक और बहुत महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव, जय माता दी, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, जय बजरंगबली कुछ भी लिखिएगा, लेकिन लिखिएगा जरूर। ईश्वर आपकी मदद करे।